नमस्कार, स्वागत है आप सभी का LIVE10NEWS में और मैं हूं तनु। अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो हमारे पेज को जरूर लाइक कीजिएगा। साथ ही अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं खास खबर को।
बिहार पंचायत चुनाव के तीसरे चरण में शुक्रवार सीवान के दो प्रखंड हुसैनगंज और हसनपुरा में मतदान हुआ। हुसैनगंज में इक्यावन फीसदी जबकि हसनपुरा में उनचास फीसदी मतदान हुआ। वहीं मतदान के दौरान कुछ मतदान केंद्रों पर जमकर हंगामा हुआ। इसी दौरान हसनपुरा प्रखंड के शेखपुरा गांव स्थित मतदान केंद्र पर पुलिस ने निवर्तमान मुखिया और पकड़ी पंचायत से मुखिया प्रत्याशी अनूप मिश्रा की जमकर पिटाई की। सोशल मीडिया पर मुखिया की पिटाई का वीडियो खूब वायरल हो रहा है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि पुलिसकर्मी निवर्तमान मुखिया पर कैसे लाठी बरसा रहे हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मुखिया प्रत्याशी अनूप मिश्रा शेखपुरा गांव के मतदान केंद्र पर अपने समर्थकों के साथ पहुंचकर हंगामा करने लगे। उनका आरोप था कि प्रशासन विपक्षी प्रत्याशी का मदद कर रहा है। इसी बीच पुलिस और मुखिया के समर्थकों में झड़प हो गई, जिसके बाद पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। इस दौरान अनूप मिश्रा को पुलिस ने बेरहमी से जमकर पिटाई की, साथ ही उन्हें पकड़कर पुलिस अपने साथ थाने ले गई। एक जनप्रतिनिधि को अपराधी की तरह बेरहमी से जमकर पीटना क्या सही है? अगर उनके द्वारा कोई जुर्म की गई हो तो उन पर कानूनी तरीके से भी कार्रवाई किया जा सकता था, लेकिन आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि मुखिया प्रत्याशी लगातार पुलिस से गुहार लगा रहे हैं। उसके बावजूद पुलिस कुछ सुनने के बजाय उनको एक कुख्यात अपराधी के तहत ऑन द स्पॉट सजा दे रही है।
ऐसी देश दुनिया की तमाम ताज़ा खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहे LIVE10NEWS के साथ।